दोस्तों मूली के पराठे, मूली के भुजिया अधिकतर लोग खाना पसंद करते हैं लेकिन मूली में कैसे गुण पाए जाते हैं जिससे के कैंसर से लेकर डाइबर्टीज तक का रिस्क मूली खटाती है इसके जबर्दस फायदे आज इस वीडियो में हम जानेंगे मूली में कई ऐसे गुड़ पाए जाते हैं जो कैंसर से लेकर डाइबर्टीज तक में फायदिमन है यही कारण है कि हेल्थ एक्सपर्ट इससे अहार में शामिल करने की सला हमें देते हैं मूली बेहत फायदिवन सबजी होती है इसका सेवन सलात के तौर पर ज्यादा किया जाता है इसके अलावा मूली के परांठे सबजी भी बनाए जाती है हलांकि बहुत से लोगों को यह सबजी पसंद नहीं होती है ठाली में मूली को देखते ही नाग बहुत सिकॉर्ण में लगते हैं ऐसे लोग मूली के फायदों से अंजान होते हैं डायटीशन मूली को रोजाना खाने की सलहा देते हैं यह पाचन के लिए अच्छी मानी जाती है और कई तरह की बीमारियों का खत्रा भी कम करती है ऐसे में आई जानते हैं कि मूली खाने के बारे में और इसके फायदे क्या है मूली में ऐसे गुड़ पाय जाते हैं जो कैंसर तक के खत्रे को कम कर सकती है इसमें विटामिन सी पाया जाता है जो एंटी ऑक्सिडन की तरह काम करता है इसके कई फायदे होते हैं इसलिए हैथ एक्सपर्ट इसे अपनी डायट में शामिल करने की सलहा देते हैं मूली में फाइबर की मातरा ज्यादा पाई जाती है जो इंसुलिन को कंट्रोल करने में मददकार है मूली शुकर लिवल को बढ़ने नहीं देती इसलिए डाइबेटीज के मरीजों के लिए फायदिमन माना जाता है डियाबिटीज मरीजों के लिए इसका सिवन अच्छा होता है, मूली खाने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल हो सकता है, इसमें एंटी हाइपर टैनिजम गुण पाय जाते हैं, जो हाइबीपी कंट्रोल करने में कामियाब होती है, मूली में परियापत मातरह में पोटेशियम भी मददकार है, इसे खाने से इन समस्याओं से रहत मिल जाती है, मूली खाने से शरीर की गंदगी दूर होती है, इसमें ऐसे गुड़ पाय जाते हैं, जो किड्ली की सिहत के लिए अच्छे माने जाते हैं, मूली शरीर से टॉक्सिन को बहार निकालने का काम करती है, यही जन्ती बीमारियां आपको जकड रही है, तो जल्दी इन से छुटकारा मिल सकता है, अगर आप मूली का सेवन रोजाना करते हैं, तो अमेद करते हैं, आपको यह वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, वीडियो को जादर से जादर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेर जन्ती बीमेद करें आपको जादर करना आपको से जादर होगा जादर.